मेंडल के प्रयोगों से हमने यह जाना कि गुण स्थानांतरित कैसे होते हैं। अब हम यह जानेंगे कि यह गुण व्यक्त कैसे होते हैं। अगर आपको याद होगा तो हमने कक्षा नौ में डीएनए के बारे में पढ़ा था और वहाँ हमने यह भी पढ़ा था कि डीएनए में सारे जीन्स होते हैं जो हमारे माता-पिता के अनुवांशिक गुणों को लेकर चलते हैं। पर हकीकत में सर्कुलर डीएनए कोशिका में प्रोटीन बनाने की जानकारी देता है और इसी डीएनए को हम उस जीन का प्रोटीन बोलते हैं। और यह प्रोटीन गुणों को कैसे निर्धारित करते हैं, आइए इसे समझते हैं। प्रोटीन गुणों को कैसे निर्धारित करते हैं, इसे समझने के लिए एक गुण जैसे कि कद का उदाहरण लेते हैं। आपने देखा होगा कि कुछ बच्चे अपने माता-पिता से ज़्यादा लंबे होते हैं और यह बात हम जानते हैं कि हमारी लंबाई हमारे शरीर द्वारा स्रावित किए गए वृद्धि हार्मोन पर निर्भर करती है। तो इतना ज़्यादा वृद्धि हार्मोन निकलेगा, उतना ही ज़्यादा हमारी लंबाई होगी और हार्मोन कितना स्रावित होगा यह निर्भर करेगा इस पे कि वह हमारे शरीर में कितनी तेज़ी से बन रहा है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि जीन हार्मोन के निकलने को नियंत्रित करता है और जीन ही किसी भी गुण के प्रकार को भी नियंत्रित करता है। अब हम अगले वीडियो में देखेंगे कि कैसे जीन एक व्यक्ति के लिंग को निर्धारित करता है। यह सारांश अपनी कॉपी में नोट कर लें।